हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर 6 factorisation of algebraic expressions शुरू करेंगे। इसमें practice set 6.1 में हमें क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स फाइंड करने के एग्जांपल्स करने हैं। जो expression a x square plus b x plus c इस फॉर्म में होता है उसे क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल कहते हैं। यहां पर ए बी सी कॉन्स्टेंट्स होते हैं और एक्स स्क्वायर और एक्स वेरिएबल्स है। तो जो एक्सप्रेशन में तीन टर्म्स होती है और जिसमें वेरिएबल का हाईएस्ट पावर 2 होता है, इस तरह के एक्सप्रेशन को क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल कहते हैं। और इस तरह के क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स फाइंड करने के एग्जांपल्स हमें practice set 6.1 में करने हैं। चलो practice set 6.1 शुरू करते हैं। Practice set 6.1 question 1 factorise, और इस practice set में हमें टोटल 12 एग्जांपल्स करने हैं। यहां पर दो टाइप के एग्जांपल्स है। पहला टाइप ऐसा है जिसमें लास्ट का कांस्टेंट टर्म पॉजिटिव होता है, जैसे कि ये फर्स्ट एग्जांपल है, सेकंड एग्जांपल है, थर्ड एग्जांपल है। और दूसरा टाइप ऐसा है जिसमें कि लास्ट का कांस्टेंट टर्म निगेटिव होता है, जैसे कि ये फोर्थ एग्जांपल है, फिफ्थ एग्जांपल है, सिक्स्थ एग्जांपल है। ये 4 5 6 एग्जांपल्स में लास्ट का कांस्टेंट टर्म निगेटिव है और ये 1 2 3 एग्जांपल्स में लास्ट का कांस्टेंट टर्म पॉजिटिव है। अब लास्ट का कांस्टेंट टर्म अगर पॉजिटिव होगा तो फैक्टर्स फाइंड करने का मेथड अलग होता है, और अगर लास्ट का कांस्टेंट टर्म निगेटिव होगा तो फैक्टर्स फाइंड करने का मेथड अलग होता है। तो सबसे पहले हम लास्ट का कांस्टेंट टर्म अगर पॉजिटिव है तो किस तरह से फैक्टर्स फाइंड किए जाते हैं ये समझेंगे। उसके लिए पहले हम एग्जाम्पल 1 2 3 सॉल्व करेंगे। उसमें एग्जाम्पल 1 है x square plus nine x plus eighteen. चलो फर्स्ट एग्जाम्पल का आंसर लिखेंगे। Practice set 6.1 में पहला एग्जाम्पल है x square plus nine x plus eighteen. Answer में हमने गिवन एग्जाम्पल लिख लिया। अब सबसे पहले हमें फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म ये दोनों को मल्टीप्लाई करके एक नंबर फाइंड करना होता है। यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है, मतलब 1 है, और लास्ट कांस्टेंट टर्म प्लस एटीन है, तो 1 और प्लस एटीन का मल्टीप्लीकेशन प्लस एटीन आएगा। अब यहां पर जो नंबर मिला वो हमें पॉजिटिव मिला, तो जब हमें नंबर पॉजिटिव मिलता है तो उसके हमें ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करने होते हैं जिनका सम मिडल टर्म के कोएफिशिएंट के इक्वल मिलेगा। यहां पर मिडल टर्म का कोएफिशिएंट 9 है, तो हम 18 के ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम 9 आएगा, तो वो दो फैक्टर्स हमें मिलेंगे 6 और 3।
सिक्स और थ्री का मल्टीप्लीकेशन एटीन मिलता है और सिक्स और थ्री की सम नाइन मिलती है। अब ये दो जो फैक्टर्स मिले इनका साइन हमें डिसाइड करना होता है। तो ये जब हम पॉजिटिव नंबर के फैक्टर्स फाइंड करते हैं तो दोनों फैक्टर्स को सेम साइन होता है, या तो दोनों फैक्टर्स को प्लस साइन होता है या दोनों फैक्टर्स को माइनस साइन होता है। तो ये साइन कैसे डिसाइड होगा, प्लस है या माइनस है? तो ये मिडल टर्म का जो साइन है वही ये दोनों फैक्टर्स को देना होता है। यहां पर मिडल टर्म का साइन प्लस है तो ये दोनों फैक्टर्स को प्लस साइन आएगा। यहां पर अगर मिडल टर्म का साइन माइनस होता तो फिर हम ये दोनों फैक्टर्स को माइनस साइन देते। अब ये दो फैक्टर जो हमें मिल गए इनका यूज क्या है, तो ये दोनों फैक्टर्स का यूज मिडल टर्म को स्प्लिट करने के लिए हम करते हैं। ये दोनों फैक्टर्स का यूज करके हम मिडल टर्म को स्प्लिट करेंगे, यानी नाइन एक्स को हम six x plus three x लिखेंगे। चलो आगे का स्टेप लिखते हैं। First term as it is plus, अब ये मिडल टर्म जो है उसे हमें स्प्लिट करना है ये फैक्टर्स का यूज करके, six x plus three x plus last का टर्म एज इट इज। तो इस तरह से हमारे पास जो तीन टर्म्स थे उसके चार टर्म्स बन गए। अब इसमें हम पहले दो टर्म्स का एक पेयर बनाएंगे और दूसरे दो टर्म्स का एक पेयर बनाएंगे। नेक्स्ट स्टेप, पहले दो टर्म्स में से कुछ कॉमन निकलेगा तो यहां पर x हमें कॉमन मिलेगा और ब्रैकेट में मिलेगा x plus six. X square में से हमने x कॉमन लिया तो x रह गया, सिक्स एक्स में से x कॉमन लिया तो सिक्स रह गया। उसी तरह से आगे वाले दो टर्म्स में से भी हम कुछ कॉमन लेंगे तो यहां पर हमें कॉमन मिलेगा प्लस थ्री, फिर ब्रैकेट में मिलेगा x plus six. Three x में से थ्री कॉमन लिया तो x रह गया, एटीन में से थ्री कॉमन लिया तो प्लस सिक्स रह गया, थ्री सिक्स एटीन। और पहले दो टर्म्स में से कॉमन लेने के बाद जो ब्रैकेट मिलता है और दूसरे दो टर्म्स में से कॉमन लेने के बाद जो ब्रैकेट मिलता है, ये जो दो ब्रैकेट मिलते हैं ये हमेशा इक्वल मिलते हैं, सेम मिलते हैं। हर एक एग्जांपल में हमें ये दोनों ब्रैकेट्स सेम मिलेंगे। नेक्स्ट, अब ये एक टर्म है और ये दूसरा टर्म है, ये दोनों टर्म्स में से भी हम कॉमन निकालेंगे। ये दोनों टर्म्स में अब ये ब्रैकेट कॉमन है x प्लस सिक्स, तो ये ब्रैकेट हम कॉमन लेंगे। फिर पहले टर्म में रह गया x और दूसरे टर्म में रह गया प्लस थ्री, और यही हमारा आंसर है। गिवन जो क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल है उसके हमें दो फैक्टर्स मिल गए, पहला फैक्टर मिला x प्लस सिक्स और दूसरा फैक्टर मिला x प्लस थ्री। इसके बाद एग्जाम्पल टू करेंगे। Second example is x square minus ten x plus nine. Answer में हम पहले गिवन एग्जाम्पल लिख लेंगे, x square minus ten x plus nine. अब इसके बाद हमें फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म इनका मल्टीप्लीकेशन करके एक नंबर फाइंड करना है। तो यहां पर वन है फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट, वन इंटू प्लस नाइन, तो मल्टीप्लीकेशन आएगा प्लस नाइन।
तो हमें नंबर प्लस मिला, तो इसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम मिडल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल यानी 10 आएगा। तो 9 के फैक्टर्स हमें मिलेंगे 9 और 1, 9 और 1 का मल्टीप्लीकेशन 9 आएगा और 9 और 1 की सम 10 आएगी। अब इनके साइन हमें डिसाइड करने हैं, तो ये दोनों को सेम साइन होता है और वो मिडल टर्म का साइन होता है। यहां पर मिडल टर्म का साइन माइनस है तो ये दोनों फैक्टर्स को भी माइनस साइन आएगा। और ये जो दो फैक्टर्स हमें मिल गए इनका यूज करके अभी हम ये मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे। Next step, first term as it is, minus ten x का स्प्लिटिंग होगा minus nine x minus one x plus nine as it is. तो हमारे पास चार टर्म्स आ गए, दो दो टर्म्स का पेयर बनाएंगे। पहले दो टर्म्स में से x कॉमन निकलेगा, ब्रैकेट में मिलेगा x minus nine, x square में से x कॉमन लिया तो x रह गया, माइनस नाइन एक्स में से x कॉमन लिया तो माइनस नाइन रह गया। आगे वाले दो टर्म्स में से हम माइनस वन कॉमन लेंगे तो हमें ब्रैकेट में मिलेगा x minus nine, minus one x में से माइनस वन कॉमन लिया तो x रह गया और प्लस नाइन में से माइनस वन कॉमन लिया तो माइनस नाइन रह गया। देखो minus one into minus nine करेंगे तो प्लस नाइन आएगा। तो ये जो ब्रैकेट में x माइनस नाइन मिला ये करेक्ट है और हमें ये भी पता है ये दो ब्रैकेट्स हमेशा इक्वल मिलते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप में अभी ये दोनों टर्म्स में से ये ब्रैकेट हम कॉमन लेंगे x माइनस नाइन, फिर दूसरे ब्रैकेट में हमें मिलेगा x minus one. First term में x रह गया और ये सेकंड टर्म में माइनस वन रह गया और यही हमारा आंसर होता है। गिवन ट्राइनोमियल के, क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए x minus nine into x minus one. इसके बाद एग्जाम्पल 3 करेंगे। Example 3 is y square plus twenty four y plus one forty four. Answer में given example y square plus twenty four y plus one forty four. सबसे पहले फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लिकेशन, तो 1 इंटू वन फोर्टी फोर, तो मल्टीप्लिकेशन हमें मिलेगा प्लस वन फोर्टी फोर, तो हमें प्लस नंबर मिला। तो इसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनकी सम मिडल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल आएगी। यहां पर मिडल टर्म 24 है तो हमें फैक्टर्स मिलेंगे 12 और 12। 12 और 12 का मल्टीप्लिकेशन 144 आता है और 12 और 12 की सम 24 आती है। अब ये दोनों को साइन देंगे तो ये दोनों को साइन सेम होता है और वो मिडल टर्म का साइन होता है तो दोनों को प्लस साइन देंगे। और ये जो दो फैक्टर्स हमें मिल गए इनका यूज करके मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप हमें मिलेगा y square, twenty four y का स्प्लिटिंग होगा plus twelve y plus twelve y और लास्ट का टर्म एज इट इज। अब दो दो टर्म्स का पेयर बनेगा, पहले दो टर्म्स में से कॉमन मिलेगा y, ब्रैकेट में रहेगा y प्लस ट्वेल्व। Y स्क्वायर में से y कॉमन लिया तो y रह गया, ट्वेल्व वाई में से y कॉमन लिया तो ट्वेल्व रह गया। अब आगे दो टर्म्स में से भी हमें प्लस ट्वेल्व कॉमन मिलेगा और ब्रैकेट में मिलेगा y प्लस ट्वेल्व। ट्वेल्व वाई में से ट्वेल्व कॉमन लिया तो y रह गया, वन फोर्टी फोर में से ट्वेल्व कॉमन लिया तो प्लस ट्वेल्व रह गया, twelve into twelve one forty four मिलता है और ये दोनों ब्रैकेट्स भी सेम आते हैं। नेक्स्ट, अब ये दोनों टर्म्स में से हम y प्लस ट्वेल्व ब्रैकेट कॉमन लेंगे तो दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा y प्लस ट्वेल्व। फर्स्ट टर्म में y रह गया और सेकंड टर्म में प्लस ट्वेल्व रह गया और यही हमारा आंसर है। गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए y प्लस ट्वेल्व इंटू y प्लस ट्वेल्व। तो इस तरह से पहले तीन एग्जाम्पल्स में हमने देखा कि अगर एग्जाम्पल में लास्ट कांस्टेंट टर्म पॉजिटिव है तो यहां पर हमें पॉजिटिव नंबर मिलता है और जब पॉजिटिव नंबर मिलता है तो उसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते हैं जिनकी सम मिडल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल होनी चाहिए। अब इसके बाद हम देखेंगे जब यहां पर निगेटिव नंबर होगा तो हमें मल्टीप्लिकेशन करके यहां पर निगेटिव नंबर आएगा और जब यहां पर निगेटिव नंबर आएगा तो किस तरह से फैक्टर्स फाइंड किए जाते हैं वो हम एग्जाम्पल नंबर फोर, फाइव, सिक्स में समझेंगे। चलो इसके बाद एग्जाम्पल नंबर फोर करेंगे। स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल फोर, फाइव और सिक्स ये तीनों एग्जाम्पल्स में लास्ट का कांस्टेंट टर्म निगेटिव है तो इसमें से हम पहले एग्जाम्पल फाइव और सिक्स करेंगे और फिर उसके बाद एग्जाम्पल फोर करेंगे, क्योंकि एग्जाम्पल फाइव और सिक्स में फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट वन है और एग्जाम्पल फोर में फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट फाइव है, तो इसमें हमें थोड़ा ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा एग्जाम्पल फोर में। तो हम पहले ये दोनों एग्जाम्पल सिंपल है तो पहले ये कर लेते हैं फाइव और सिक्स और उसके बाद एग्जाम्पल फोर करेंगे। इसमें एग्जाम्पल फाइव है p square minus two p minus thirty five. चलो आंसर लिखेंगे। Example five p square minus two p minus thirty five. Answer में हम गिवन एग्जाम्पल लिख लेंगे p square minus two p minus thirty five. अब यहां पर भी हम फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म ये दोनों को मल्टीप्लाई करके एक नंबर फाइंड करेंगे। यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट वन है, लास्ट कांस्टेंट टर्म माइनस थर्टी फाइव है, तो दोनों का मल्टीप्लिकेशन करके हमें नंबर मिलेगा माइनस थर्टी फाइव। तो देखो यहां पर हमें जो नंबर मिला वो निगेटिव मिला। तो जब हमें यहां पर निगेटिव नंबर मिलता है तब उसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते हैं जिनका डिफरेंस मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल आना चाहिए।
तो देखो यहां पर मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट 2 है, तो हम 35 के ऐसे दो फैक्टर्स लेंगे जिनका डिफरेंस 2 आएगा, तो वो मिलेंगे 7 और 5। 7 और 5 का मल्टीप्लिकेशन 35 आएगा और 7 और 5 में 2 का डिफरेंस है, तो ये हमें दो फैक्टर्स मिल गए। अब इनके हमें साइन डिसाइड करने होते हैं। तो जब हम निगेटिव नंबर के फैक्टर्स फाइंड करते हैं तो इसमें से एक फैक्टर को पॉजिटिव साइन होता है और दूसरे को निगेटिव साइन होता है। तो कौन से फैक्टर को पॉजिटिव कौन से को निगेटिव आएगा, तो उसके लिए रूल ऐसा है कि ये जो मिडिल टर्म का साइन है, ये साइन हमेशा इसमें से ग्रेटर फैक्टर को जाएगा। तो यहां पर मिडिल टर्म का साइन माइनस है, तो ये दोनों फैक्टर्स में ग्रेटर 7 है, तो 7 को माइनस साइन और 5 को प्लस साइन। तो इस तरह से ये साइंस डिसाइड किए जाते हैं। और ये जो दो फैक्टर्स मिल गए इनका यूज करके हम मिडिल टर्म स्प्लिट करते हैं। तो फिर आगे का स्टेप हमें मिलेगा पी स्क्वायर। अब ये माइनस टू पी को हम स्प्लिट करेंगे ये दोनों फैक्टर्स को यूज करके, that is minus seven P plus five P और last term as it is minus thirty five. अब इसके बाद तीन टर्म्स के चार टर्म्स बन गए, दो दो टर्म्स के पेयर्स बनाएंगे। पहले दो पेयर्स में से कॉमन मिलेगा पी और फिर ब्रैकेट में मिलेगा p minus seven. P square में से पी कॉमन लिया तो पी रह गया, माइनस सेवन पी में से पी कॉमन लिया तो माइनस सेवन रह गया। आगे वाले दो टर्म्स में से कॉमन मिलेगा प्लस फाइव, फिर ब्रैकेट में मिलेगा p minus seven. Five P में से फाइव कॉमन लिया तो पी रह गया, माइनस थर्टी फाइव में से फाइव कॉमन लिया तो माइनस सेवन रह गया, क्योंकि प्लस और माइनस का मल्टीप्लीकेशन माइनस आएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। और हमें पता है ये दोनों ब्रैकेट्स हमेशा हर एक एग्जाम्पल में इक्वल मिलते हैं, तो ये जो ब्रैकेट हमें यहां पर पी माइनस सेवन मिला ये करेक्ट है। आगे अब ये दोनों टर्म्स में से ये ब्रैकेट हम कॉमन लेते हैं, that is P minus seven bracket common, और फिर दूसरे ब्रैकेट में हमें मिलेगा p plus five. First term में रह गया पी और ये सेकंड टर्म में रह गया प्लस फाइव, और यही हमारा आंसर होता है गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स पी माइनस सेवन और पी प्लस फाइव। इस तरह से हमने यहां पर ये एग्जांपल में देखा कि जब यहां पर हमें ये निगेटिव नंबर मिलता है तब हम फैक्टर्स फाइंड करते समय ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते हैं जिनका डिफरेंस मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल आएगा। जब यहां पर हमें प्लस नंबर मिलता था तब हम यहां पर ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते थे जिनका सम मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल मिल, मिलेगा। लेकिन यहां पर हम सम नहीं लेते, यहां पर हम डिफरेंस का सोचते हैं और डिफरेंस मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल आएगा, ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते हैं। तो जब प्लस नंबर आएगा तो हम सम मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल आएगा, ऐसे फैक्टर फाइंड करते हैं। और जब यहां पर नेगेटिव नंबर होता है तो दो फैक्टर्स का डिफरेंस मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट के इक्वल आएगा, ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते हैं। चलो इसके बाद एग्जाम्पल नंबर 6 करेंगे।
Example 6, p square minus seven p minus forty four. Answer given example p square minus seven p minus forty four. यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 1 है, last constant term minus forty four है, तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन करके हमें नंबर मिलेगा माइनस फोर्टी फोर। तो हमें निगेटिव नंबर मिला। तो इसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका डिफरेंस मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल यानी 7 आएगा। तो 44 के फैक्टर्स हमें मिलेंगे इलेवन फोर जा, इलेवन और 4 का मल्टीप्लीकेशन 44 आएगा और 11 और 4 में 7 का डिफरेंस है। तो ये फैक्टर्स हमें करेक्ट मिल गए। अब इनका साइन डिसाइड करना है, तो हमें पता है मिडिल टर्म का जो साइन होता है वो ग्रेटर फैक्टर को देना होता है, तो 11 को माइनस साइन आएगा और 4 को प्लस साइन आएगा। और जब हम यहां पर पॉजिटिव नंबर के फैक्टर्स फाइंड करते थे तो ये दोनों को सेम साइन आता था, मिडिल टर्म का जो साइन है वो हम दोनों को देते थे। लेकिन जब हम निगेटिव नंबर के फैक्टर्स फाइंड कर रहे हैं तो इसमें से एक को प्लस और एक को माइनस रहता है और मिडिल टर्म का साइन जो है वो ग्रेटर फैक्टर को रहता है। अब ये फैक्टर्स का यूज करके हम मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे। पी स्क्वायर माइनस ये माइनस सेवन पी का स्प्लिटिंग क्या होगा, minus eleven p plus four p minus last term as it is. अब दो दो टर्म्स का हमें पेयर मिल गया। पहले दो टर्म्स में से कॉमन निकलेगा पी, ब्रैकेट में मिलेगा p minus eleven. P square में से पी कॉमन लिया तो पी रह गया, माइनस इलेवन पी में से पी कॉमन लिया तो माइनस इलेवन रह गया। आगे वाले दो टर्म्स में से क्या कॉमन मिलेगा, प्लस फोर, तो ब्रैकेट में हमें मिलेगा p minus eleven. Four p में से फोर कॉमन लिया तो पी रह गया, माइनस फोर्टी फोर में से फोर कॉमन लिया तो माइनस इलेवन रह गया, प्लस इंटू माइनस करेंगे तो माइनस आएगा और फोर इंटू इलेवन फोर्टी फोर, और ये दोनों ब्रैकेट्स हमेशा इक्वल होते हैं। अब ये दोनों टर्म्स में से हम ये ब्रैकेट कॉमन लेंगे पी माइनस इलेवन, तो दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा पी प्लस फोर, और यही हमारा आंसर है। गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के दो फैक्टर्स हमें मिल गए, p minus eleven into p plus four. इसके बाद एग्जाम्पल नंबर 4 करेंगे। Example 4, five y square plus five y minus ten. Answer में गिवन एग्जाम्पल लिख लिया। अब यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 5 है, 1 नहीं है, तो अगर ऐसा एग्जाम्पल होता है तो सबसे पहले हमें तीनों टर्म्स में से कुछ कॉमन मिलता है क्या ये देखना है। यहां पर ये तीनों टर्म्स में जो कोएफिशिएंट्स है वो तीनों 5 से डिवाइड हो सकते हैं, इसका मतलब तीनों टर्म्स में से हम 5 कॉमन ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम 5 कॉमन लेंगे, फिर हमें मिलेगा y square plus y minus two. Five y square में से 5 कॉमन लिए तो वाई स्क्वायर रह गए, फाइव वाई में से 5 कॉमन लेने से वाई रह गए, और माइनस टेन में से 5 कॉमन लेने से माइनस टू रह गए, फाइव टू जा टेन।
अब ये ब्रैकेट में जो हमें क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल मिला इसके हमें फैक्टर्स फाइंड करने हैं। अब यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 1 है और लास्ट कांस्टेंट टर्म माइनस टू है, तो 1 और माइनस टू का मल्टीप्लीकेशन करके हमें नंबर मिलेगा माइनस टू। अब यहां पर निगेटिव नंबर मिला तो ये 2 के हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका डिफरेंस मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट के इक्वल। यहां पर मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट कुछ नहीं मतलब 1 है, तो हम 2 के ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका डिफरेंस 1 आना चाहिए। तो दो फैक्टर्स हमें मिलेंगे 2 और 1। 2 और 1 का मल्टीप्लीकेशन 2 आएगा और 2 और 1 में 1 का डिफरेंस है। अब इनके साइन डिसाइड करेंगे। मिडिल टर्म का साइन जो है वो ग्रेटर फैक्टर को और ये स्मॉलर फैक्टर को निगेटिव साइन। अब ये दोनों फैक्टर्स को यूज करके हम ये मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप पे ये 5 as it is, y square first term as it is, ये मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे plus two y minus one y और last term as it is minus two. Next ये 5 एज इट इज। अब ये दो दो टर्म्स की पेयर बनेगी। पहले दो टर्म्स में से y कॉमन निकलेगा, ब्रैकेट में मिलेगा y plus two, y square में से y कॉमन लिया तो y रह गया, टू वाई में से y कॉमन लिया तो 2 रह गया, और आगे वाले दो टर्म्स में से कॉमन निकलेगा माइनस वन और ब्रैकेट में मिलेगा y plus two. Minus one y में से माइनस वन कॉमन लेने से y रह गया और माइनस टू में से माइनस वन कॉमन लेने से 2 रह गया, क्योंकि माइनस और प्लस का मल्टीप्लीकेशन माइनस आएगा और वन इंटू टू टू, और ये दोनों ब्रैकेट्स भी हमें इक्वल मिल गए। अब नेक्स्ट स्टेप में ये पहला 5 एज इट इज, फिर ब्रैकेट में ये दोनों टर्म्स में से y प्लस टू ये ब्रैकेट कॉमन निकलेगा और फिर दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा y माइनस वन। ये फर्स्ट टर्म में y रह गया और ये सेकंड टर्म में माइनस वन रह गया और यही हमारा आंसर है। बस अभी लास्ट में हम खाली ये स्क्वायर ब्रैकेट निकाल देंगे, 5 into y plus two into y minus one and this is the answer. तो इस तरह से गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए 5 into y plus two into y minus one. इसके बाद एग्जाम्पल नंबर 7 करेंगे। Example 7, m square minus twenty three m plus one twenty. Answer में हमने गिवन एग्जाम्पल लिख लिया। अब यहां पर लास्ट कांस्टेंट टर्म प्लस है तो फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लीकेशन करके हमें नंबर मिलेगा प्लस वन ट्वेंटी। तो यहां पर हमें पॉजिटिव नंबर मिला, तो इसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट के इक्वल आएगा। यहां पर मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट 23 है तो 120 के फैक्टर्स हम लेंगे 15 और 8, 15 एट जा 120 और 15 और 8 की अगर हम सम करेंगे तो 23 आएगी।
अब ये दोनों को सेम साइन होता है और वो मिडल टर्म का साइन होता है, तो दोनों को माइनस साइन आएगा। और ये माइनस फिफ्टीन और माइनस एट जो दो फैक्टर्स मिल गए, इनका यूज करके हम मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे। Next step, first term as it is, minus twenty three m का स्प्लिटिंग होगा, minus fifteen m minus eight m plus one twenty as it is. दो दो टर्म्स का पेयर, पहले पेयर में से एम कॉमन मिलेगा, ब्रैकेट में एम माइनस फिफ्टीन मिलेगा, और दूसरे दो टर्म्स में से माइनस एट कॉमन मिलेगा, तो ब्रैकेट में हमें एम माइनस फिफ्टीन मिलेगा। देखो माइनस एट एम में से हमने माइनस एट कॉमन लिया तो एम रह गया, और प्लस वन ट्वेंटी में से माइनस एट कॉमन लिया तो माइनस फिफ्टीन रहेंगे, क्योंकि फिफ्टीन और एट का मल्टीप्लीकेशन वन ट्वेंटी आता है तो फिफ्टीन रहेंगे, और माइनस माइनस प्लस मिलता है, तो ये एम माइनस फिफ्टीन हमें जो मिला ये करेक्ट है। और हमें पता है ये दोनों ब्रैकेट्स हमेशा इक्वल मिलते हैं। अब ये फर्स्ट टर्म और ये सेकंड टर्म, ये दोनों में से एम माइनस फिफ्टीन ब्रैकेट हम कॉमन लेंगे तो दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा एम माइनस एट, और यही हमारा आंसर है। गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए m minus fifteen into m minus eight. इसके बाद एग्जाम्पल नंबर एट करेंगे। Example eight, m square minus twenty five m plus hundred. Answer में हमने गिवन एग्जाम्पल लिख लिया। अब यहां पर भी लास्ट कांस्टेंट टर्म पॉजिटिव है और फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट वन है, तो वन और प्लस हंड्रेड का मल्टीप्लीकेशन हमें मिलेगा प्लस हंड्रेड। तो यहां पर पॉजिटिव नंबर मिला, तो हम ये नंबर के ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम मिडल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल मिलेगा। तो यहां पर मिडल टर्म ट्वेंटी फाइव है, तो हंड्रेड के हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम ट्वेंटी फाइव आना चाहिए। तो दो फैक्टर्स मिलेंगे ट्वेंटी और फाइव। ट्वेंटी और फाइव का मल्टीप्लीकेशन हंड्रेड और ट्वेंटी और फाइव की सम ट्वेंटी फाइव, और ये दोनों को साइन माइनस आएगा क्योंकि मिडल टर्म का साइन माइनस है, और ये दोनों का यूज करके अभी मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में हमें मिलेगा m square minus twenty m minus five m plus hundred. दो दो टर्म्स की पेयर, पहले पेयर में से एम कॉमन ब्रैकेट में मिलेगा एम माइनस ट्वेंटी, दूसरे दो टर्म्स में से माइनस फाइव कॉमन और ब्रैकेट में मिलेगा m minus twenty. Minus five m में से माइनस फाइव कॉमन लेने से एम रह गया और प्लस हंड्रेड में से माइनस फाइव कॉमन लेने से माइनस ट्वेंटी रह गया, क्योंकि ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड और माइनस माइनस प्लस, और ये दोनों ब्रैकेट्स भी सेम।
नेक्स्ट स्टेप में m minus twenty bracket common निकलेगा और दूसरे ब्रैकेट में हमें m माइनस फाइव मिलेगा। पहले टर्म में m रह गया और ये दूसरे टर्म में माइनस फाइव रह गया और यही हमारा आंसर है। गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए m minus twenty into m minus five. इसके बाद एग्जाम्पल नंबर 9 करेंगे। Example 9, three x square plus fourteen x plus fifteen. Answer में given example three x square plus fourteen x plus fifteen. अब यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 3 है, तो ऐसे एग्जाम्पल में हम देखते हैं तीनों टर्म्स में से कुछ कॉमन मिलता है क्या, लेकिन यहां पर कुछ भी कॉमन नहीं मिलेगा क्योंकि ये फर्स्ट और लास्ट टर्म को हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन मिडिल टर्म को 3 से डिवाइड नहीं कर सकते, इसका मतलब कुछ भी कॉमन नहीं मिलेगा। फिर हम ये फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 3 और लास्ट कांस्टेंट टर्म 15 दोनों का मल्टीप्लीकेशन लेंगे, 15 थ्री जा 45 और मल्टीप्लीकेशन प्लस आएगा, तो नंबर प्लस मिल गया। तो हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम मिडिल टर्म के कोएफिशिएंट की इक्वल आना चाहिए। तो 45 के फैक्टर हम लेंगे 9 और 5, 9 और 5 का मल्टीप्लीकेशन 45 आएगा और 9 और 5 की सम 14 आएगी। और ये दोनों फैक्टर्स को सेम साइन होता है, यहां पर मिडिल टर्म का प्लस साइन है तो दोनों को प्लस साइन आएगा। अब उसके बाद मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे। पहला term as it is three x square, fourteen x का स्प्लिटिंग होगा plus nine x plus five x और ये last constant term as it is. अब दो दो टर्म्स के पेयर बनाएंगे। पहले पेयर में से थ्री एक्स कॉमन मिलेगा, फिर ब्रैकेट में रहेगा x plus three. Three x square में से थ्री एक्स कॉमन लिया तो एक्स रह गया और नाइन एक्स में से थ्री एक्स कॉमन लिया तो थ्री रह गया। आगे वाले दो टर्म्स में से क्या कॉमन आएगा, प्लस फाइव, फिर ब्रैकेट में रहेगा x plus three. Five x में से फाइव कॉमन लिया तो एक्स रह गया और फिफ्टीन में से फाइव कॉमन लिया तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन होते तो थ्री रह गया। अब ये फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म है, ये दोनों में से x plus three bracket common लेंगे तो दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा थ्री एक्स प्लस फाइव। पहले टर्म में थ्री एक्स रह गया और दूसरे टर्म में फाइव रह गया और यही हमारा आंसर है। गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए x plus three into three x plus five. इसके बाद एग्जाम्पल 10 करेंगे। Example 10, two x square plus x minus forty five.
आंसर में given example two x square plus x minus forty five. यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 2 है, तो हम सबसे पहले तीनों टर्म्स में से कुछ कॉमन निकलता है क्या देखेंगे, लेकिन यहां पर कुछ भी कॉमन नहीं है तीनों टर्म्स में। तो फिर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लिकेशन करेंगे। 2 और 45 का मल्टीप्लिकेशन 90 आएगा और प्लस और माइनस नंबर है तो मल्टीप्लिकेशन माइनस आएगा, तो हमें निगेटिव नंबर मिल गया। तो निगेटिव नंबर मिलने पर हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करते हैं जिनका डिफरेंस मिडल टर्म के कोएफिशिएंट के इक्वल आता है। तो यहां पर मिडल टर्म का कोएफिशिएंट 1 है, तो हम 90 के फैक्टर्स लेंगे 10 और 9। 10 और 9 का मल्टीप्लिकेशन 90 आएगा और 10 और 9 में 1 का डिफरेंस है। अब इनमें से एक को पॉजिटिव साइन और एक को निगेटिव साइन होता है, तो ये मिडल टर्म का जो साइन है वो ग्रेटर फैक्टर को होता है, तो 10 को हम प्लस साइन लेंगे और 9 को माइनस साइन लेंगे। अब मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे, two x square plus one x का स्प्लिटिंग होगा plus ten x minus nine x minus forty five. उसके बाद दो दो टर्म्स के पेयर, पहले पेयर में से कॉमन निकलेगा टू एक्स, फिर ब्रैकेट में बचेगा x plus five. Two x square में से टू एक्स कॉमन लिया तो एक्स रह गया, टेन एक्स में से टू एक्स कॉमन लिया तो प्लस फाइव रह गए। फिर आगे क्या कॉमन मिलेगा, आगे हमें ये दोनों टर्म्स में से माइनस नाइन कॉमन मिलेगा, तो ब्रैकेट में रह गया x plus five. Minus nine x में से माइनस नाइन कॉमन लिया तो एक्स रह गया, और माइनस फोर्टी फाइव में से माइनस नाइन कॉमन लिया तो प्लस फाइव रह गया, क्योंकि नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव और माइनस इंटू प्लस करेंगे तो माइनस फोर्टी फाइव। तो ये दोनों ब्रैकेट्स हमें इक्वल मिल गए। अब ये दोनों टर्म्स में से हम ये जो सेम ब्रैकेट मिलता है वो कॉमन लेते हैं, एक्स प्लस फाइव, और फिर दूसरे ब्रैकेट में हमें मिलेगा टू एक्स माइनस नाइन, और यही हमारा आंसर है। गिवन क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स हमें मिल गए x plus five into two x minus nine. इसके बाद एग्जाम्पल 11 करेंगे। Example 11, twenty x square minus twenty six x plus eight. Answer में हमने गिवन एग्जाम्पल लिख लिया। अब यहां पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 20 है, तो हम तीनों टर्म्स में से कुछ कॉमन लेंगे और तीनों टर्म्स को हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं, तो डेफिनेटली तीनों टर्म्स में से हमें 2 कॉमन मिलेंगे। ट्वेंटी एक्स स्क्वायर में से 2 कॉमन लिए तो टेन एक्स स्क्वायर बचेंगे, माइनस ट्वेंटी सिक्स एक्स में से 2 कॉमन लिए तो माइनस थर्टीन एक्स बचेंगे, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स होते हैं, प्लस एट में से 2 कॉमन लिए तो 4 रहेंगे, फोर टू जा एट मिलते हैं।
अब इसके बाद ये टू एज इट इज और ब्रैकेट में जो क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल मिला उसको फैक्टराइज करेंगे। यहां पर अभी फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट 10 है और लास्ट कांस्टेंट टर्म 4 है, तो 10 और प्लस 4 का मल्टीप्लिकेशन मिलेगा प्लस 40। अब नंबर प्लस मिला तो इसके हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका सम 13 आएगा। तो 40 के फैक्टर्स हमें मिलेंगे फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव और एट का मल्टीप्लिकेशन 40 आएगा और 5 और 8 की सम 13 आएगी। और ये दोनों फैक्टर्स को सेम साइन होता है और वो मिडल टर्म का साइन होता है, तो दोनों को माइनस साइन आएगा। और ये दोनों फैक्टर्स का यूज करके अभी मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे। ये first term as it is ten x square minus thirteen x का स्प्लिटिंग होगा minus five x minus eight x और ये last term as it is plus four. Two in bracket दो दो टर्म्स के पेयर बनेंगे। पहले पेयर में से फाइव एक्स कॉमन मिलेगा, फिर ब्रैकेट में रहेगा टू एक्स माइनस वन। देखो टेन एक्स स्क्वायर में से फाइव एक्स हमने कॉमन लिया तो टू एक्स रह गया, माइनस फाइव एक्स में से फाइव एक्स कॉमन लिया तो माइनस वन रह गया। आगे वाले दो टर्म्स में से क्या कॉमन मिलेगा? अब देखो यहां पर क्या कॉमन मिलेगा ये अगर समझ में नहीं आ रहा है तो यही ब्रैकेट आगे मिलता है, इतना तो हमें पता है, तो यही ब्रैकेट हम आगे लिख देंगे। अब सोचो माइनस एट एक्स में से यहां पर हमें टू एक्स रहना चाहिए तो क्या कॉमन निकालना चाहिए? माइनस फोर, क्योंकि minus four into two x करेंगे तो माइनस एट एक्स आएगा। इसका मतलब ये दोनों टर्म्स में से हमने माइनस फोर कॉमन निकालना चाहिए। Minus four into two x करके माइनस एट मिलता है और ये minus four into minus one करेंगे तो प्लस फोर मिलेगा, यानी माइनस फोर हमने जो कॉमन निकाला वो करेक्ट है और दोनों ब्रैकेट्स भी हमें सेम मिल गए। अब नेक्स्ट स्टेप में ये दोनों टर्म्स में से ये जो सेम ब्रैकेट मिलता है ये कॉमन निकलता है। ये पहले टू एज इट इज, फिर स्क्वायर ब्रैकेट में ये two x minus one bracket common, फिर दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा five x minus four. First term में फाइव एक्स रह गया और ये सेकंड टर्म में माइनस फोर रह गया और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। और यही हमारा आंसर है। लास्ट में आंसर में हम ओनली ये स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लिखेंगे, that is two into two x minus one into five x minus four, and this is the answer. Given quadratic trinomial के फैक्टर्स हमें मिल गए two into two x minus one into five x minus four. इसके बाद एग्जाम्पल नंबर 12 करेंगे। Example 12, forty four x square minus x minus three. Answer given example forty four x square minus x minus three.
अब यहाँ पर फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट अदर देन 1 है, तो तीनों टर्म्स में से कुछ कॉमन मिलता है क्या देखेंगे, लेकिन यहाँ पर तीनों टर्म्स में कुछ कॉमन नहीं है, तो ये फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लीकेशन लेंगे। 44 और माइनस थ्री का मल्टीप्लीकेशन लेंगे तो माइनस मिलेगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, कैरी वन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, तो हमें नंबर मिल गया माइनस वन थर्टी टू। तो निगेटिव नंबर मिला है, तो वन थर्टी टू के हम ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करेंगे जिनका डिफरेंस 1 मिलना चाहिए, क्योंकि मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट 1 है। तो वन थर्टी टू के फैक्टर्स हमें मिलेंगे 11 एंड 12। 11 एंड 12 का मल्टीप्लीकेशन 132 मिलता है और 11 और 12 में 1 का डिफरेंस है। अब इसमें मिडिल टर्म का जो साइन है वो ग्रेटर फैक्टर को होता है, तो 12 को माइनस साइन आएगा और 11 को प्लस साइन आएगा, और ये दोनों फैक्टर्स को यूज करके हम मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में ये पहला टर्म एज इट इज 44 एक्स स्क्वायर माइनस एक्स का स्प्लिटिंग होगा प्लस 11 एक्स माइनस 12 एक्स और लास्ट टर्म एज इट इज माइनस थ्री। उसके बाद दो दो टर्म्स का पेयर, पहले पेयर में से 11 एक्स कॉमन आएगा, फिर ब्रैकेट में रहेगा four x plus one, forty four x square में से इलेवन एक्स कॉमन लिए तो फोर एक्स रह गए और इलेवन एक्स में से इलेवन एक्स कॉमन लिए तो प्लस वन रह गए। आगे वाले दो टर्म्स में से माइनस थ्री कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में बचेगा four x plus one, minus twelve x में से माइनस थ्री कॉमन लिया तो फोर एक्स रह गया और माइनस थ्री में से माइनस थ्री कॉमन लिया तो प्लस वन रह गया। अब दोनों टर्म्स में ये four x plus one bracket common है तो फोर एक्स प्लस वन ब्रैकेट को हम कॉमन लेंगे, फिर दूसरे ब्रैकेट में हमें मिलेगा eleven x minus three and this is the answer. Given quadratic trinomial का फैक्टर्स हमें मिल गए four x plus one into eleven x minus three. Students, इसके साथ ही प्रैक्टिस सेट 6.1 कंप्लीट हुआ, जिसमें हमने क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल के फैक्टर्स फाइंड करने के एग्जांपल्स किए। नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिस सेट 6.2 का स्टडी करेंगे। Thank you.